आज मैं आपके साथ baingan masala की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। घर पर रखे सिंपल से मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाती है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं baingan masala. baingan masala बनाने के लिए यहाँ देखिए हमने लगभग 400 ग्राम बैंगन ले लिए हैं। ये हरे वाले बैंगन हैं। हमारे यहाँ पर अभी के टाइम में इसी तरह से बैंगन आ रहे हैं। आपके यहाँ पर जो भी बैंगन हैं आप वो ले सकते हैं। बिल्कुल ताज़े बैंगन लेना है, इससे सब्ज़ी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो सबसे पहले हम इनके ऊपर वाला हिस्सा कट करके हटा देते हैं और जो इनके नीचे पर लगा हुआ है इसे भी हटा देंगे। वैसे कुछ बैंगन में कांटे लगे होते हैं तो आपको उन कांटों को हटा लेना है और इसे बीच में से कट कर लेंगे। लगभग चार से छः इसमें कट लगा लेंगे। पूरी तरह से इसे कट नहीं करना है, पीछे से ये जुड़ा हुआ रहेगा। इस तरह से कट लगाकर बैंगन को चेक कर लेते हैं कि कहीं इसमें कोई कीड़ा तो नहीं है। देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरा सा बैंगन है, बिल्कुल भी इसमें कीड़ा नहीं है। तो बस इस तरह से कट करके इसे तुरंत ही हम पानी में डाल लेंगे, क्योंकि बैंगन जल्दी से काले पड़ने लगते हैं। तो कट करके एक एक करके इन्हें पानी में डालते जाना है। देखिए सारे ही बैंगन को हमने कट करके पानी में डाल लिया। अच्छी तरह से सारे बैंगन को चेक कर लिया, बिल्कुल भी इसमें कीड़ा नहीं था। अब यहाँ देखिए हमने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल और अब हम इसमें ये बैंगन डाल लेंगे और बैंगन को हमें फ्राई करना है, तेल में पकाना है। लगभग 60 से 70 परसेंट तक बैंगन पक जाए इतना इन्हें पकाएँगे। बीच बीच में इसे अलट पलट करते रहेंगे और इन्हें पकने देते हैं। और जब तक बैंगन पक रहे हैं हम एक मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं। हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें हम डालेंगे ये हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके ले लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियों को छील कर ले लिया है और ये हमने अदरक का टुकड़ा लिया है। साथ में डालेंगे चार से पाँच साबुत लाल मिर्च ली हमने। और अब सारी ही चीज़ों को हमें पीस लेना है, एकदम महीन पीस लेंगे। देखिए सारी चीज़ों को हमने पीस कर तैयार कर लिया, तो ये हमारा मसाला तैयार है। चलिए देखते हैं, बैंगन भी अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। जितना हमें पकाना था लगभग आठ से दस मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। अच्छी तरह से बैंगन फ्राई हो गए हैं, सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक बैंगन पक चुके हैं। तो अब इन्हें निकाल लेते हैं। देखिए कढ़ाई में तेल बचा हुआ है, आपको चाहिए तो इसमें और तेल डाल सकते हैं आप, लेकिन हम नहीं डाल रहे हैं। तेल गर्म है तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। ये हमने एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है और एक तेज़पत्ता डालेंगे। खड़े मसाले फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे ये हमने एक बड़े साइज़ के प्याज को कद्दूकस करके ले लिया है। आप चाहे तो प्याज को छोटे टुकड़ों में कट करके भी ले सकते हैं। मिला लेते हैं और प्याज को हमें पकाना है जब तक कि प्याज का कलर डार्क ना हो जाए तब तक हम इन्हें बीच-बीच में चलाते हुए पकाएंगे। देखिए लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, सारी चीज़ें अच्छी तरह से पक चुकी है, प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले डालते हैं आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ही हमने हल्दी पाउडर लिया है और टेस्ट के हिसाब से इसमें लाल मिर्च डाल लेंगे।
आधा चम्मच हमने इसमें मसाला डाला है, गरम मसाला। ये घर का बना हुआ गरम मसाला है, आप चाहे तो रेडीमेड गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और प्याज के साथ मसालों को भी हमें भून लेना है। चलाते हुए लगभग एक आध मिनट के लिए मसालों को भी हम भून लेंगे। इस टाइम गैस का फ्लेम लो रखना है क्योंकि सूखे मसाले हैं, मसाले जलने लगेंगे। देखिए मसालों को हमने अच्छी तरह से भून लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने टमाटर और बाकी सारी चीज़ें पीस कर रखी थी ना, इन्हें डाल लेते हैं। साथ में डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, मिला लेते हैं। और अब हम इसे पकाना है, सारे ही मसालों को पकाएंगे। देखिए मसाले थोड़े से हमें सूखे सूखे से लग रहे थे तो हमने मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर ले लिया है। एक बार फिर से मिला लिया सारी चीज़ों को और अब मसालों को लगभग छः से सात मिनट के लिए, आठ से दस मिनट भी लग सकते हैं। लो फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि मसाले तेल न छोड़ दें तब तक इन्हें पकाना है। बीच-बीच में चलाते रहेंगे और मसालों को पकने देते हैं। देखिए लगभग आठ से दस मिनट हो चुका है लो फ्लेम पर मसालों को पकते हुए। सारे ही मसालों ने तेल छोड़ दिया है, बहुत अच्छी तरह से सारी चीज़ें पक चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी ग्रेवी के लिए। जितनी भी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल लीजिए। वैसे बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनाएंगे हम, थोड़ा सूखा सा ही बनाएंगे baingan masala को। पानी डाल लिया है, अब डाल लेते हैं गरम मसाला। हमने पहले घर का बना हुआ गरम मसाला डाला था, ये रेडीमेड गरम मसाला है, थोड़ा सा डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। साथ में डालेंगे थोड़ा सा गुड़, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है ग्रेवी में। अगर आप नहीं डालते हैं तो आप डालकर देखिएगा, बहुत स्वादिष्ट ग्रेवी बनकर तैयार होती है। एक बार मिला लेते हैं और अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने बैंगन फ्राई करके रखे थे, सारे ही बैंगन इसमें डाल लेते हैं। और अब हमें ग्रेवी के साथ बैंगन को पकाना है जब तक कि इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक ना हो जाए। लगभग दस से बारह मिनट पकाएंगे इसे मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि बैंगन में भी कुछ कसर बाकी है। हमने इसे सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक ही पकाया था और ग्रेवी भी अच्छी तरह से पक जाए तो बस उबाल आने के बाद इसे लगभग आठ से दस मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए ग्रेवी में अच्छा उबाल आ चुका है, लेकिन अभी हमें इसे पकाना है। अभी लगभग एक से डेढ़ मिनट ही हुए हैं इसे पकते हुए। इसे और हम पकाएंगे लगभग आठ से दस मिनट या दस से ग्यारह मिनट इसे और पकाना है। देखिए बैंगन को पकाते हुए पूरी प्रोसेस में हमें दस से बारह मिनट का समय लग गया है। बैंगन अच्छी तरह से पक चुके हैं, ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो ये हमारा झटपट से बनने वाला baingan masala बनकर तैयार है। देखिए कितना अच्छा baingan masala दिख रहा है, खाने में भी ये इतना ही स्वादिष्ट लगता है। बहुत ही सिंपल तरीके से और झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे रोटी, राइस, पूरी पराठा किसी के भी साथ सर्व करिए, ये सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा baingan masala की इस रेसिपी को। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।